इस अब आपर इस सेट अप के बारे में हम फोल डीटेल्स बात कर लेते हैं इसमें कितने वाट काई स्पीकर का यूज किया गया है यहाँ पर चार्ट टोप है और यहाँ पर दो पांच पंदर का टोप है और यहाँ पर दो सिंगल बेस है यहाँ पर कितने वाट काई स्पीकर है कौन सा स्पीकर का यूज किया गया है यह सबी जानकारी मैं आपको देना वाला हूँ, इस वीडियो में तो वीडियो का इन तक देखते रहे हैं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों को साथ, चैनल में पहली बारे हैं, तो सब्सक्राइब करेंगे, बेल एकन को और में सेट करें, क्योंकि आपको कहते हैं, तो यहां पर HF के ग्लिए अलग से Amplifier है, और HF को सब्सक्राइब के लिए अलग से Amplifier, मतलब कि चार्ट अप यहां पर हम पर कंप्लीट 11 108 का मतलब 1000 वर्त बन जाता है इस वीडियो के बाद करने वाले हैं, तो बात करेंगे, पहले यहां 5-15 के बारे में 2 top तो यह बार 5-15 का 2 top है मतलब 2 box है तो यहां पर इसमें speaker का use किया गया है 15-inch का 5 speaker 1 box में वहीं आप नीचे एक box और लगा हुआ है मतलब 2 box मतलब कुल मिलाकर कि 10 speaker हो जाता है speaker के wattage के बारे में बात करेंगे तो GST 1200 जो कि 15-inch में आता है 1200 Watt AS power में आता है speaker 4-inch voice coil में आता है PRU के speaker है सभी में PRU के speaker यूज किया गया है मैं आपको बता दू पहले ही तो PRU के speaker यूज किया गया है सभी में top में और base में भी और बात करेंगे तो यहां पर 5-5 speaker मतलब टोटल 10 speaker GST 1200 का लगाया गया है और single base के weight में यहां पर 18-inch का base speaker है जो कि 1000 Watt का speaker है 18-inch में तो यहां पर 1000-1000 Watt का 2 base है और यहां बात करेंगे तो यहां पर amplifier आप देख पा रहोंगे 4 amplifier है इस्टेंजर का SPV4 के और यह एक amplifier है यहां पर इस्टेंजर का PBT-701 connection के बारे हम बात करेंगे तो 4 top के लिए मतलब कुल मिला करके 8 speaker के लिए यहां पर 1 amplifier जो कि इस्टेंजर का SPV4 के यहां पर 2 top एक चले में 2 top दूसरे चले में HF के बारे हम बात करेंगे तो यहां पर हमारे पास 3 amplifier है तो 3 amplifier में connection कैसे गिया गया है यह आप गोर्ड से समझे तो यहां पर 1 box में 5 बंदर है मतलब 5 यह speaker है तो 1 box में से 4 speaker एक amplifier में लगाया गया है 2 speaker एक चले में 2 speaker दूसरे चले में और वही हम बात करेंगे दूसरा box में तो यहां पर भी सेम वैसे ही लगाया है इसमें 5 speaker है लएन इसमें 4 speaker का connection अलग से निकाल करके एक amplifier में connect किया गया है तो यहां पर 2 speaker एक चले में 2 speaker दूसरे चले में कुछी इस पर कर से connection किया गया है अब बच गया 5 पंदर में एक speaker और एक 5 पंदर में बच गया एक speaker मतलब कुल में लाकर करके 2 speaker बच जाता है उसमें और नीचे आपका बच जाता है 2 bass single के तो यहां पर कुल में लाकर के एक amplifier हमारे पास है SPB4 के तो एक चले में 2 bass और यहां पर एक चले में 2 speaker कुछी इस परकार से connection किया गया है इस्क्रीन पर आप देख भारे होंगे कुछी इस परकार से आपको connection करना होता है इस setup में तो आप बात कर लेते हैं आपर इसके लिए generator कितने के विये का लगा गया है तो यहां पर हम बात करेंगे generator के बार में वो मैं आपको बता देता हूं तो 10 के V की generator में 4K प्लस 4K मतलब 4.4 watt के 2 amplifier प्लस यहां पर PBT 701 amplifier लगाया गया है एक generator में जो कि 10 के V की generator में लगाया गया है और वहीं 17.5 के V की generator में 4K प्लस 4K मतलब 4.4 watt का 2 amplifier लगाया गया है कुछ इस परकार से connection किया गया है मतलब की 10 के विए के generator में 10 के विए का stabilizer लगया गया है और 7.5 के विए के generator में 5 के विए का stabilizer लगया गया है तो connection कुछ इस परकार से किया गया है और मैंने आपको सभी चीज जानकारी बता दे है फूल डिर्टर्स एडर्स के बारे हम बात करेंगे तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर भाई का DJ संजय और यहाँ पर स्क्रीन पर मैं सोग कर दूँगा जहारखन का DJ सेटप है और यहाँ पर हम बात करेंगे तो भाई का YouTube चैनल भी है नीजर डिस्क्रीप्शन में तो जले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दे मातरों